तो 2024 में बहुत सी फिल्में लाइंड अप हैं आने के लिए एंड इवन उसके आगे आने वाले साल में भी। लेकिन हाल में ही बहुत सी अपडेट्स और न्यूज़ आए हैं आने वाले मूवीज़ को लेकर हॉलीवुड और इंडियन दोनों इंडस्ट्रीज से। तो एक एक करके सब पे बात करेंगे। सबसे पहले प्रभास की आने वाली मोस्ट अवेटेड फिल्म kalki 2898 AD की रिलीज डेट 9 मई 2024 है, लेकिन कल्कि के ट्रेलर को लेकर अपडेट है कि वो इस साल के सुपर बोल में दिखाया जाएगा। जैसे कल्कि का पहला टीजर सैन डिएगो के कॉमिक कॉन में दिखाया गया था, जैसे मार्वल डीसी के मूवी पैनल्स दिखाते हैं, वैसे ही इस बार for the first time ever किसी इंडियन मूवी का ट्रेलर दिखाया जाएगा सुपर बोल इवेंट में। एंड ऐसा भी सुनने में आया है कि कल्कि का ट्रेलर इंग्लिश में डब्ड होगा ताकि उसकी रीच ग्लोबल ऑडियंस तक पहुंचे। And talking about Super Bowl, तो ये भी रूमर्स हैं कि सुपर बोल में हमें डेडपूल 3 का टीजर देखने को मिलेगा, जो कि इस साल आने वाली एमसीयू की वन एंड ओनली फिल्म है। और अभी हाल में ही रायन रेनॉल्ड्स ने अपडेट भी किया है कि डेडपूल 3 की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। सो मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ डेडपूल 3 के लिए। फिर ऐसे भी रूमर्स हैं कि उसी टाइम में हमें देखने को मिलेगी नेटफ्लिक्स की फेमस सीरीज स्क्विड गेम के सेकंड सीजन का ट्रेलर, जिसका फर्स्ट लुक पिक्चर्स भी कुछ दिन पहले ही रिलीज हुए हैं। एंड I hope कि इस बार हमें स्टोरी और गेम में नए नए एलिमेंट्स देखने को मिले। फिर इसके बाद अगर आपको याद होगा तो 2005 में एक मूवी आई थी No Entry के नाम से, जिसमें सलमान खान, अनिल कपूर और फरदीन खान थे। तो अब उसी फिल्म का सीक्वल बनने जा रहा है, जिसे फिर से अनीस बाज़मी ही डायरेक्ट करेंगे, लेकिन इस बार पूरी की पूरी कास्ट चेंज हो जाएगी, जिसमें मेन लीड में होंगे वरुण धवन, अर्जुन कपूर और दिलजीत दोसांझ, जो कि कंफर्म्ड हैं। देन अनदर मूवी जो 2011 में आई थी एंड मेरी one of the favourite movies में से एक है Desi बॉयज, उसके भी सीक्वल पे काम चल रहा है, जिसमें अक्षय कुमार एंड जॉन अब्राहम नहीं होंगे और इसकी स्टार कास्ट अभी फाइनल नहीं हुई, बट ऐसे रूमर्स हैं कि इसमें वरुण धवन एंड टाइगर श्रॉफ होंगे। वेल I don't know कि ये कैसा होगा, सो लेट्स सी, बट अभी के लिए ये सिर्फ एक रूमर ही है। फिर इसके बाद रामायण मूवी जो नितिश तिवारी बना रहे हैं, जिसपे मैंने एक शॉर्ट भी बनाया था जो वायरल हुआ, उसे लेके बहुत से अपडेट्स आए हैं। पहले तो इसकी कास्ट फाइनलाइज हो चुकी है, जिसमें श्री राम का रोल रणबीर कपूर करेंगे, सीता माँ के रोल में साई पल्लवी होंगी और रावण के रोल में यश कंफर्म्ड है। और अभी हाल में ये न्यूज़ आई है कि हनुमान जी के रोल में सनी देओल को कास्ट किया है नितिश तिवारी ने। पहले ये रूमर्स थे बट ऑलमोस्ट इट्स कंफर्म्ड। और दूसरे रोल्स के लिए भी कास्टिंग हुई है, जैसे विजय सेतुपति को अप्रोच किया गया है विभीषण के रोल में और लारा दत्ता को कैकेयी के रोल में। प्लस ये भी कंफर्म है कि फिल्म 3 पार्ट में डिवाइड होगी, जिसमें पहले पार्ट में शायद सीता हरण तक कहानी दिखाई जाएगी और बाकी के दो मूवीज में आगे की कहानी अध्याय में दिखाई जाएगी। ऊपर से रामायण मूवी का वीएफएक्स डीनेग वाले कर रहे हैं, जिन्होंने बड़ी-बड़ी हॉलीवुड मूवीज जैसे Interstellar, Harry Potter, Blade Runner, Dune का वीएफएक्स किया था। इवन इंडियन मूवीज जैसे Brahmastra, RRR and even Fighter का वीएफएक्स भी डीनेग ने ही किया था। तो आई होप कि रामायण का वीएफएक्स काफी अच्छा निकल कर आएगा। और रणबीर कपूर की फिल्मों की लाइनअप अगर आप देखोगे तो कमाल की है। संजय लीला भंसाली के साथ रणबीर, आलिया और विकी कौशल की मूवी लव एंड वॉर, फिर Brahmastra part 2, Ramayan and then Animal Park.
मतलब Ranbir Kapoor is all set for next three four years. But talking about next three four years, तो एस आर के जिनकी पिछले साल तीन मूवीज आई थी, उनकी एक मूवी का रूमर आ रहा है कि फैमिली मैन और गन्स एंड गुलाब्स के डायरेक्टर राज एंड डी के उनके साथ एक फिल्म बनाने वाले हैं, जिसमें एस आर के बहुत सालों के बाद एक ग्रे शेड मतलब नेगेटिव कैरेक्टर प्ले करेंगे, which is I am really up for it. क्योंकि राज एंड डी के ने फैमिली मैन, फर्जी और गन्स एंड गुलाब जैसी सीरीज बनाई थी, तो एस आर के को ग्रे शेड में वो लोग बहुत अच्छी तरह से दिखा सकते हैं और उनको नेगेटिव रोल में देखना अपने आप में एक ट्रीट है। तो ये थे कुछ मूवीज को लेकर अपडेट, न्यूज, एंड आप लोग कमेंट करके बताना आपका क्या ख्याल है इनके बारे में। सो दैट्स इट, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब तो ज़रूर करना और कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपसे आपके नज़दीकी यूट्यूब के ऐप पर, तब तक के लिए सी या, टाटा, बाय बाय।